फ्राइड चिकन का बहुत ही टेस्टी पुलाव बनाते हैं। बनाने में ये पुलाव बहुत ही आसान है और आप इसे दावत में प्लेटर बनाकर सर्व भी कर सकते हैं। तो ये फ्राइड चिकन का पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक किलो चिकन। चिकन के थोड़े बड़े साइज़ के पीसेस रखे हैं मैंने। इसमें डाल लेंगे तीन कप भरकर पानी या चिकन के लेवल का आप पानी रख लीजिए। नमक चिकन के हिसाब का ऐड कर लेते हैं। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेते हैं। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और चिकन को पहले हम हाई फ्लेम पर पका लेते हैं। जब आप हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो चिकन के ऊपर काफ़ी सारा झाग आ जाएगा। ये झाग को हटाने के बाद हम ढक्कन लगा देते हैं और चिकन को पकने देंगे बस पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। चिकन को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, चिकन को बस फिफ्टी परसेंट तक हमें पका लेना है। फ्लेम को बंद कर देते हैं, ढक्कन हटा लेंगे। चिकन के सारे पीसेस निकाल कर अलग रख लेते हैं और ये यखनी को भी निकाल कर हम अलग रख लेते हैं। चिकन थोड़ा ठंडा हो जाए इसके बाद इसमें डालना है दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच है हल्दी का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है भुना कुटा हुआ ज़ीरा, एक चम्मच है लाल मिर्चों का पाउडर और आधा चम्मच डालते हैं गरम मसाले का पाउडर। नमक भी थोड़ा सा इसमें ऐड कर लेते हैं, करीब आधा चम्मच। नमक डालने के बाद दो चम्मच इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे। इससे बाइंडिंग अच्छी होगी और फ्राई करने पर चिकन पर से मसाला नहीं छूटेगा। आधे नींबू का रस इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को अब मिक्स कर लेना है। चिकन में अच्छे से कलर के लिए आप चाहें तो इसमें रेड फूड कलर डाल सकते हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। इससे भी बहुत अच्छा कलर आ जाएगा चिकन पर। फिर से सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और चिकन को इसी तरह से छोड़ देंगे बस दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद हम चिकन को गरम तेल में फ्राई कर लेते हैं। अब चिकन को जब हम फ्राई करेंगे तो इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे क्योंकि चिकन पचास परसेंट पहले ही पका हुआ है। तो अलट पलट करते हुए अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए चिकन पर, तब तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं। अब ये सारा चिकन निकाल कर हम रेडी रखते हैं। तीन बड़े चम्मच तेल इसी फ्राई किए हुए तेल में से ले लेंगे, इसे डाल लेते हैं। इस तेल को गर्म करने के बाद इसमें डाल लेते हैं दो स्टार फूल, दो है दालचीनी का टुकड़ा और एक चम्मच डाल लेना है ज़ीरा। खड़े मसालों को हल्का सा फ्राई कर लेते हैं गरम तेल में। फिर इसमें हमें डालना है एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप की हुई। प्याज को फ्राई कर लेंगे, हल्का सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए। इसके बाद इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच डाल लेते हैं हरी मिर्च का पेस्ट, या फिर मिर्चों को आप बारीक चॉप करके डाल लीजिए। अब सारे मसालों को अच्छी तरह से हमें भूनना है अदरक लहसुन का कच्चापन जाने तक।
टमाटर अब इसमें ऐड कर लेते हैं एक मीडियम साइज़ का। आधा चम्मच इसमें डालेंगे भुना कुटा हुआ ज़ीरा, एक चम्मच भरकर डालते हैं धनिया का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर। बस इतने ही मसालों को ऐड करके हम फिर से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और मसालों को हमें भून लेना है। टमाटर सॉफ्ट हो जाए तब तक हम मसाले को चलाते हुए भून लेते हैं। तो टमाटर सॉफ्ट हो चुका है, तेल भी सारा सेपरेट होने लगा है मसालों से। अब फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और इसमें आधा कप अच्छी तरह से फेंटा हुआ दही डाल लेते हैं। लो फ्लेम पर दही को सारे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। फिर से जब आप देखें कि मसालों में से तेल सेपरेट होने लगा है, इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते, थोड़े से डालते हैं बारीक चॉप किए हुए पुदीने के पत्ते। पतले स्लाइसेस में कटा हुआ नींबू है, तीन से चार पीसेस डाल लेते हैं या फिर आप इसमें नींबू निचोड़ सकते हैं। पाँच से छः हरी मिर्चों को डाल देना है, ये कम तीखी वाली हरी मिर्चें हैं, तीखी है अगर तो आप दो से तीन डाल लीजिए। अब मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं, इसके बाद हमें इसमें यखनी डाल लेना है चिकन की। चावलों का डेढ़ गुना यखनी और पानी मिलाकर हमें इसमें डालना है। तो चावल मैं ले रही हूँ तीन कप, ये करीब 600 ग्राम चावल है। इसी हिसाब से हम इसमें डाल देंगे साढ़े सात कप यखनी और पानी। अब फ्लेम को हाई कर लेना है और यखनी को अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर पक जाने देना है। यखनी जैसे ही उबलने लगे इसमें हम चावल डाल देते हैं। तो ये तीन कप बासमती चावल है, आधे घंटे के लिए भिगोकर धोए हुए। चावलों के हिसाब का नमक भी इसमें ऐड कर लेंगे। फिर से फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लेंगे और चावल को अच्छी तरह से पक जाने देते हैं। जैसे ही आप देखें चावलों का पानी सूखने लगा है, हम एक बार इसे मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों से। चिकन के जो पीसेस हमने फ्राई करके रखे हुए हैं ये इसमें डाल देते हैं। इस टाइम पर फ्राइड चिकन डालने से इसका सारा फ्लेवर पुलाव में उतर जाएगा और चिकन भी एकदम जूसी और टेंडर बन जाएगा। तो चिकन डालने के बाद मैंने इसे पका लिया है एकदम लो फ्लेम पर दम पर बस दस मिनट के लिए। चावल चिकन के साथ अच्छी तरह से दम पर पक जाए, इसके बाद ढक्कन हटा लेते हैं। अब चिकन के पीसेस हटा लेंगे और चावलों को पहले सर्व कर लेते हैं। चावलों को अच्छी तरह से फैला लेंगे और इस पर अब चिकन के सारे पीसेस रख लेते हैं। गार्निश कर लेंगे इसे थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्तों के साथ। तो ये लीजिए आपका दावत स्टाइल चिकन पुलाव का प्लेटर बनकर रेडी हो गया है। इसके साथ आप कचूमर, रायता या चटनी सर्व कर लीजिए।